हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 19 फरवरी। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 19 फरवरी 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और डिटेल्स के साथ क्विज मिलेगी आपको हमारे एप्लीकेशन एमजेटी ऐप पर, तो गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और एमजेटी ऐप डाउनलोड कीजिए। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का मेरा पहला क्वेश्चन था आपसे, 1 अप्रैल 2019 को बैंक ऑफ बड़ौदा में किस बैंक का विलय हुआ? तो दोस्तों 1 अप्रैल 2019 को विलय हुआ था देना बैंक और विजया बैंक का बैंक ऑफ बड़ौदा में। इसके जस्ट एक साल बाद यानी 1 अप्रैल 2020 को 10 बड़ी बैंकों का 4 बैंकों में विलय हुआ था। मैंने इस पर आपको वीडियो दी थी, आप देख सकते हो इसे। भारत सरकार ने कब तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र बनाने का लक्ष्य रखा है? तो ये 2047 तक रखा है। चलिए बात करेंगे आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन है अपना, हाल ही में किस क्लब ने फीफा क्लब विश्व कप 2021 जीता? तो अभी हाल ही में फीफा क्लब विश्व कप 2021 जीता है दोस्तों चेल्सी ने। चेल्सी ने अपने इतिहास में पहली बार जीता है फीफा क्लब विश्व कप। अच्छा, आप फीफा वर्ल्ड कप सुने होंगे, ये फीफा क्लब वर्ल्ड कप क्या है? तो दोस्तों जो विभिन्न प्रकार के जो क्लब्स हैं, ठीक है, जो प्राइवेट क्लब्स हैं, जो देशों के क्लब्स होते हैं, उनके बीच में फीफा वर्ल्ड कप के पहले एक क्लब चैंपियनशिप होता है। तो यही एक क्लब चैंपियनशिप था, क्लब वर्ल्ड कप था, और इसको जीत लिया चेल्सी ने पहली बार। चेल्सी ने ब्राजील के क्लब पालमेराइज को हरा करके जीता हुआ है। तो पालमेराइज उपविजेता रहा, 2-1 से हारा हुआ है। अबू धाबी के मोहम्मद बिन जायद स्टेडियम में यह आयोजित किया गया। चेल्सी ने पहली बार जीता है और यूरोपियन अगर देशों में बात करें, यूरोपीय क्लब की बात करें, तो ये तीसरा क्लब है, यूरोपीय क्लब, ठीक है ना, जिसने जीता हुआ है। फीफा वर्ल्ड कप इसी साल होना है, कतर में होना है, ये भी आप याद रखेंगे। फीफा, फीफा यानी कि federation international de football association, इसकी स्थापना हुई थी 1904 में और स्थापना कहाँ पर हुई थी? पेरिस, फ्रांस में। लेकिन इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हेडक्वार्टर है इसका ज्यूरिख में, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। अध्यक्ष कौन है? गियानी इन्फेंटिनो। तो गियानी इन्फेंटिनो का भी नाम आप याद रखेंगे, ठीक है ना, ये इसके अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पिछला वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था अगर पूछा जाए तो आप बताएंगे मॉस्को में हुआ था पिछला वर्ल्ड कप, फ्रांस जीता था। कौन जीता था? फ्रांस जीता था क्रोएशिया को हरा करके। क्लियर। अगला देखते हैं, छात्रों के कौशल को निखारने के लिए किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट आरोहण शुरू किया? प्रोजेक्ट आरोहण ये शुरू किया है दोस्तों असम राज्य सरकार ने। छात्रों के कौशल को निखारने के लिए, इंप्रूव करने के लिए ये प्रोजेक्ट आरोहण शुरू किया गया है। इससे छात्रों को मोटिवेट किया जाएगा, उनको मार्गदर्शन प्रदान किया जाएगा और उनके स्किल्स को और ज़्यादा निखारा जाएगा। तो एक प्रकार से ये परामर्श कार्यक्रम होगा, ये अगले 4 वर्षों तक चलेगा। असम सरकार के द्वारा ये शुरू किया गया है।
असम आया है तो असम के बारे में जानो आप, असम देखेंगे मैप में अगर, तो यहाँ पर है असम, यहाँ पर है असम। राजधानी इसकी होती है दिसपुर और सीएम है हेमंत विश्वा शर्मा बीजेपी पार्टी से। जगदीश मुखी जी यहाँ के गवर्नर हैं, चीफ जस्टिस हैं सुधांशु धूलिया। अच्छा, ये चीफ जस्टिस हैं गुवाहाटी हाई कोर्ट के, गुवाहाटी हाई कोर्ट के। गुवाहाटी हाई कोर्ट में कौन-कौन से और राज्य आते हैं, तो देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया था बहुत पहले कि यहाँ पर आपको पी बना लेना है इंडिया के नक्शे पर। जब आप पी बना लोगे ऐसे, ठीक है, जब आप पी बना लोगे ऐसे, तो ये जो जो राज्य कवर हो रहे हैं ये सभी गुवाहाटी हाई कोर्ट के अंतर्गत आएंगे। जैसे, जैसे असम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, और इधर आपको नागालैंड दिखेगा, ये हो गया, ठीक है ना, और इसे इधर आपको मिजोरम दिखेगा। तो मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और असम, इन सबका हाई कोर्ट जो है वो गुवाहाटी हाई कोर्ट है। अलग कौन सा हाई कोर्ट है? अलग हाई कोर्ट है इधर मणिपुर का हाई कोर्ट, इधर त्रिपुरा का हाई कोर्ट और इधर मेघालय का हाई कोर्ट। ये तीनों जो हाई कोर्ट है ये अलग है, ठीक है ना, बाकी का एक ही है गुवाहाटी हाई कोर्ट, ये आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, असम में दोस्तों सात नेशनल पार्क हैं, सात नेशनल पार्क हैं और ये सातों के नाम कौन है? Raimona national park, Kaziranga national park, Manas tiger Bihar, Nameri national park, Orang national park, Dibru Saikhowa और देहिंग पटकाई। देहिंग पटकाई नेशनल पार्क ये भी सातवां नेशनल पार्क बना था, ये आप याद रखेंगे। एक और क्वेश्चन बनता है काजीरंगा नेशनल पार्क से, ये एक सिंग वाले गैंडे के लिए फेमस है और अभी सैटेलाइट फोन यूज करने वाला ये भारत का पहला नेशनल पार्क बना था। अच्छा, ओरंग नेशनल पार्क से भी क्वेश्चन आया था। अभी इसके, इसके नाम में, पहले इसके नाम में राजीव गांधी जी का नाम हुआ करता था, इसका नाम था राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क, तो राजीव गांधी का नाम हटा करके अब केवल ओरंग नेशनल पार्क कर दिया गया है। क्लियर? बिहू नृत्य याद रखेंगे, भोरताल और खंबालिम याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य सरकार ने दवाओं की डिलीवरी के लिए स्काई एयर के साथ समझौता किया? तो दोस्तों स्काई एयर के साथ समझौता किया है हिमाचल प्रदेश सरकार ने। दवाओं की डिलीवरी के लिए ये ड्रोन के साथ, ड्रोन के थ्रू डिलीवरी कराएगा दवाओं की, और इसके लिए स्काई एयर नाम की एक कंपनी है उससे समझौता किया है। तो दवाओं के साथ साथ में कृषि के भी, कृषि के भी जो छोटे मोटे उपकरण होंगे या फिर दवाओं में आप वैक्सीन ले लो, इमरजेंसी मेडिसिन ले लो, इन सब की डिलीवरी की जाएगी। तो जो पहाड़ी वाले इलाके हैं, जो हिल्स वाला, वाला एरिया है, वहाँ पर आसानी से जल्दी में गाड़ियाँ वगैरह नहीं पहुँच पाती है, तो ऐसे में ये ड्रोन डिलीवरी सिस्टम बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है सही समय पर दवाइयों की डिलीवरी और कृषि चीज़ों की, कृषि वस्तुओं की डिलीवरी करने के लिए। ऐसे ही एक योजना है मेडिसिन फ्रॉम स्काई योजना, बहुत ही चर्चित योजना है, तेलंगाना सरकार की वो योजना है, उसको भी आप याद रखेंगे। अब आया है हिमाचल प्रदेश, तो हिमाचल प्रदेश के बारे में बात करते हैं। हिमाचल प्रदेश आप मैप में देखोगे यहाँ पर है हिमाचल प्रदेश। इसकी विंटर कैपिटल है धर्मशाला और समर कैपिटल है शिमला। जयराम ठाकुर जी यहाँ के सीएम हैं, गवर्नर है राजेंद्र विश्व, विश्वनाथ अर्लेकर। मोहम्मद रफीक जी हिमाचल हाई कोर्ट के करंट टाइम पर चीफ जस्टिस हैं। यहाँ पर दोस्तों खजियार झील है, पराशर झील है और रेणुका झील है।
नेशनल पार्क्स में बात करें तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क और पिन वैली नेशनल पार्क है। पिन वैली नेशनल पार्क बहुत बार पूछा गया है। क्लियर? अच्छा, अब हिमाचल प्रदेश से हम लोग रिवीजन कर लेते हैं कुछ करंट अफेयर के पॉइंट्स जो अभी हाल फिलहाल में चर्चे में रहते हैं। जैसे हिमाचल प्रदेश के जो सीएम हैं जयराम ठाकुर जी, इन्होंने अपना कांगड़ा ऐप लॉन्च किया था। कौन सा ऐप? अपना कांगड़ा ऐप लॉन्च किया था इन्होंने। इसके अलावा दोस्तों हिमाचल प्रदेश अभी अभी जुराब को, लाहौली जुराब को, लाहौली जुराब और दस्तानों को जीआई टैग मिला था। हिमाचल प्रदेश के लाहौली जुराब और दस्तानों को जीआई टैग अभी हाल फिलहाल में मिला था। अभी यहीं पर नौवीं राष्ट्रीय महिला चैंपियनशिप हुई थी, आइस हॉकी चैंपियनशिप। नौवीं राष्ट्रीय महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप हुई थी, जिसको जीता किसने था? लद्दाख की टीम ने जीता था। तो लद्दाख की टीम विजेता रही और आयोजन कहाँ हुआ? हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश और हरियाणा के बीच में, दोनों की सरकारों के बीच में आदि बादरी बांध के लिए समझौता हुआ था। आदि बादरी बांध के लिए समझौता हुआ था, तो ये आप याद रखेंगे। इसके अलावा दोस्तों अभी हिमाचल प्रदेश में एक न्यूज और आई थी, जब दुनिया के सबसे ऊंचाई पर स्थित ईवी चार्जिंग स्टेशन खोला गया था। दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित ईवी चार्जिंग स्टेशन, ठीक है ना, ईवी यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए चार्जिंग स्टेशन दुनिया की सबसे ऊंचाई पर। ये सभी क्वेश्चंस हिमाचल प्रदेश से हैं, आपको रिवाइज करते रहना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गेमिंग ऐप ए टू थ्री का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? तो दोस्तों इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए शाहरुख खान। गेमिंग ऐप है एक ए ट्वेंटी थ्री, इसको आप प्रमोट करेंगे शाहरुख खान। ये ए ट्वेंटी थ्री के चलो साथ खेले नाम के अभियान को प्रमोट करेंगे, जो कि हेड डिजिटल वर्क के स्वामित्व वाली एक कंपनी है ए ट्वेंटी थ्री। हाल फिलहाल में और कौन कौन से ब्रांड एम्बेसडर के क्वेश्चन आए थे चर्चे में? बाटा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर दिशा पाटनी को बनाया गया है, गुड डॉट का नीरज चोपड़ा को, रिन्यू बॉय का राजकुमार राव को, जैकब क्रिक्स का मिताली राज को, बैंक ऑफ बड़ौदा शेफाली वर्मा, मेडी बडी का अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार को उत्तराखंड सरकार का, ए ट्वेंटी थ्री गेमिंग का शाहरुख खान। और कुछ क्या रिवाइज कर सकते हो? उत्तराखंड में अभी ऋषभ पंत को भी बनाया गया था, ऋषभ पंत को बनाया गया था। इसके अलावा ऋषभ पंत के अलावा वंदना कटारिया जो हॉकी की प्लेयर है, वंदना कटारिया को भी बनाया गया है, ठीक है ना। वंदना कटारिया ये ओलंपिक में दोस्तों हैट्रिक लगाने वाली ये पहली खिलाड़ी बनी थी। इसके अलावा दोस्तों अभी अगर बात करें राजकुमार राव को, तो इनको कैसीफाई, कैसीफाई ले लो आप। इसके अलावा टीचमिंट, टीचमिंट का भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, और सिस्का एलईडी का बनाया गया है, सिस्का एलईडी का बनाया गया है ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है ना। रेन्यू बॉय का बनाया गया है। नीरज चोपड़ा को टाटा एआईए का भी बनाया गया है, टाटा एआईए इंश्योरेंस का भी बनाया गया है ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चंस आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक यानी एनएमएससी किसे बनाया गया? तो दोस्तों भारत सरकार ने एक नया पद सृजित किया है, राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक यानी एनएमएससी।
National maritime security coordinator. इसके पहले अध्यक्ष बनाए गए जी अशोक कुमार। जी अशोक कुमार यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं। ये vice admiral जी अशोक कुमार जी दोस्तों भारतीय नौसेना के पूर्व उप प्रमुख रह चुके हैं, पूर्व उप प्रमुख रह चुके हैं भारतीय नौसेना के। तो इनको भारत का पहला एनएमएससी बनाया गया है। एक नया पद है ये। जैसे दोस्तों भारत में एक नया पद शुरू हुआ था, सीडीएस का शुरू हुआ है, ठीक है, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। लगभग वैसे ही ये काम करेगा। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जो था वो तो जितने हमारे डिफेंस फोर्सेस है उन सबका चीफ होता था, यानी इंडियन नेवी, इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स, तो सबका चीफ था सीडीएस। और ये भी ऐसे ही एनएसए को या डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करता था। ऐसे ही दोस्तों एनएमएससी होगा। एनएमएससी जो होगा ये इसकी ये भी सीधा रिपोर्टिंग करेगा कि इसको अजीत डोभाल जी को, जो कि भारत के एनएसए है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, इनकी अध्यक्षता यही करेंगे एनएमएससी की, ठीक है ना। जो समन्वय का काम करेंगे, सुरक्षा परिषद जो सचिवालय में होगा उसकी मेन लीडरशिप अजीत डोभाल जी के हाथ में होगी, यानी ये डायरेक्ट उनको रिपोर्ट करेंगे। एनएमएससी किस लिए बनाया गया? एनएमएससी खास तौर से दोस्तों नौसेना, तटरक्षक बल यानी कोस्ट गार्ड और जो भी तटीय और समुद्री सुरक्षा से उलझी जो भी चीजें होंगी, एजेंसियां होंगी और तेरह तटीय राज्य जो होंगे और केंद्र शासित प्रदेशों के बीच में सब में समन्वय का काम करेगा। आपने देखा दोस्तों छब्बीस ग्यारह हमला हुआ था। छब्बीस ग्यारह हमले का सबसे बड़ा कारण यही था कि कोऑर्डिनेशन नहीं था, ठीक है ना। समुद्री मार्ग से आतंकवादी आए और उसके बाद इतना बड़ा ब्लास्ट कर कर गए हुए थे। तो इसी वजह से एक ऐसा एक ऐसा पद सृजित किया गया है जो इन सब में कोऑर्डिनेशन बिल्ड करे, साथ ही साथ डायरेक्ट रिपोर्ट करे अजीत डोभाल जी को, ठीक है ना। तो ये सेवानिवृत्त वाइस एडमिरल जी रिटायर्ड हो चुके हैं और भारत के पूर्व नौसेना उप प्रमुख हैं। और भारत के पहले सीडीएस दोस्तों जनरल बिपिन रावत जी थे, इनको तो आप जानते ही हैं। अगला देखते हैं, कहाँ की महिला टीम ने सीनियर नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2021-2022 जीता? तो कहाँ की महिला टीम ने जीता हुआ है? तो ये केरल की महिला टीम ने जीता हुआ है। ध्यान रखिएगा, सीनियर नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2021-22 अभी आयोजित हुआ, तो केरल की महिला टीम ने जो दोस्तों इसको चैंपियनशिप को जीता है। अगर पुरुषों में बात किया जाए तो पुरुषों वाली टीम को हरियाणा ने जीता है। हरियाणा की टीम ने पुरुषों वाला इवेंट जीता हुआ है और दोनों की टीमों ने रेलवे को ही हराया है। भारतीय रेलवे को हरियाणा की टीम ने तीन जीरो से हरा करके पुरुष वाला खिताब जीत लिया और केरल की महिला टीम ने भारतीय रेलवे को हरा करके तीन एक से महिला खिताब जीत लिया। आयोजन कहाँ किया गया था? बीजू पटनायक इंडोर स्टेडियम, जो कि Kalinga institute of industrial technology Bhubaneswar में, उड़ीसा में स्थित है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस बैंक ने सर्वश्रेष्ठ प्रौद्योगिकी बैंक का अवार्ड जीता? तो अभी हाल ही में कर्नाटका बैंक ने दोस्तों सर्वश्रेष्ठ प्रौद्योगिकी बैंक का अवार्ड जीता है। एक्चुअली में कर्नाटका बैंक ने तीन अवार्ड्स जीते हुए हैं। कर्नाटका बैंक आप देखोगे इमेज में यहाँ पर स्थित है। तो ये सबसे बेस्ट बैंक मानी जा रही है, बहुत सारे अवार्ड लगातार ये जीत रही है, काफ़ी तेज़ी से परफॉर्मेंस चल रही है। हालांकि ये भी वैल्यूएशन के मामले में बहुत ज़्यादा बड़ी तो नहीं है, लेकिन ये है कि पिछले दिनों में देखा जा रहा है कि परफॉर्मेंस इसका बहुत ज़बरदस्त चल रहा है, कई अवार्ड्स इसने जीते हुए हैं। तो अभी सत्रहवां वार्षिक बैंकिंग प्रौद्योगिकी सम्मेलन हुआ, उसमें इसने भारतीय बैंक संघ के द्वारा यानी इंडियन बैंक एसोसिएशन के द्वारा ये पुरस्कार जीता है। तीन पुरस्कार मिले हैं, एक तो मिला है वर्ष का सर्वश्रेष्ठ प्रौद्योगिकी बैंक का, टेक्नोलॉजी बैंक का, दूसरा बेस्ट फिनटेक एडॉप्शन का, तीसरा एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एमएल का डाटा एनालिटिक्स में भी ये सर्वश्रेष्ठ उपयोग के लिए चुना गया है। इसकी स्थापना 1924 में हुई थी, हेडक्वार्टर मंगलुरु में है और महाबलेश्वर एमएस ये यहाँ के एमडी और सीईओ हैं। कर्नाटक बैंक को अभी हाल फिलहाल में एक और पुरस्कार मिला था, वो सीआईआई यानी कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के द्वारा, भारतीय उद्योग परिसंघ के द्वारा मिला था, डी एक्स 2021 पुरस्कार। तो ये भी आप याद रखेंगे। ओके, अच्छा, आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी 2 का बैच फाइनली लॉन्च हो चुका है। आप लोग का बहुत ही अच्छा रिस्पांस दिख रहा है इस पर, तो जिसको जिसको लेना है वो जा करके ले सकता है। इस पर डिटेल वीडियो मैंने आपको बना करके दे दी हुई है कि कैसे आपको ये कोर्स हेल्प हेल्प करेगा आपके लिए, इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी, क्या-क्या आपका सिलेबस है, आपको क्या-क्या पढ़ना है, ये चीज़ों के लिए मैंने आपको एक वीडियो दी हुई है कल। जाइए चैनल पर सर्च कीजिए, 18 मिनट की वीडियो है, या फिर सिंपल तरीका है, सर्च नहीं करना पड़ेगा आपको। आपको एमजेटी ऐप ओपन करना है, एमजेटी ऐप ओपन करके आप वीडियो कोर्स सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर आप एनटीपीसी सेलेक्ट करेंगे तो सबसे ऊपर ही ये वीडियो बन करके आ जाएगी, तो उस वीडियो को प्ले कर लीजिएगा, पूरा डिटेल्स उसमें बताया गया है कि क्या-क्या चीज़ें आपको मिलने वाली हैं और कैसे कैसे मिलेंगी। कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और समय बहुत कम है और सिलेबस बहुत ज़्यादा वाइड है आपका। चलिए अब बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली वाटर टैक्सी सेवा का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये उद्घाटन किया गया मुंबई में। भारत की पहली वाटर टैक्सी सर्विसेज होगी। मोस्ट अवेटेड प्रोग्राम था ये महाराष्ट्र का, तो अब ये वाटर टैक्सी शुरू हो चुकी है फाइनली। इसका उद्घाटन किसने किया? इसका उद्घाटन किया है दोस्तों सर्बानंद सोनोवाल जी ने। सर्बानंद सोनोवाल जी आयुष मंत्री तो है ही है, साथ ही साथ ये केंद्रीय बंदरगाह और नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय, जहाजरानी मंत्रालय के भी ये, ये करंट टाइम पर मिनिस्टर हैं, ठीक है ना, मंत्री हैं। तो इन्होंने इसका उद्घाटन किया। इस प्रोजेक्ट को बनाने में टोटल लागत आई हुई है 8.37 करोड़ रुपए। टोटल 8.37 करोड़ रुपए की ये परियोजना थी, ये योजना थी। इसको जलमार्ग मंत्रालय और सागरमाला योजना के तहत बनाया गया है, जिसमें 50-50% का लगवाया गया है, फंडिंग किया गया है, ठीक है। अच्छा, ये तो है वाटर टैक्सी। ऐसे ही क्वेश्चन आया था वाटर मेट्रो। तो वाटर मेट्रो कोच्चि में शुरू हुआ है, भारत का पहला वाटर मेट्रो कोच्चि में शुरू हुआ है, ठीक है। अच्छा, भारत की पहली रोपवे सेवा अगर पूछा जाए, रोपवे सेवा, तो ये कहाँ शुरू हुई है? ये वाराणसी में शुरू हुई है, वाराणसी में, दुनिया की तीसरी, भारत की पहली रोपवे सेवा। ओके, अंडर वाटर मेट्रो पूछा जाए तो आप बताएंगे कोलकाता में शुरू हुई है, अंडर वाटर मेट्रो कोलकाता में। ओके, अगला देखते हैं।
यूएस और किस देश के बीच संयुक्त हवाई अभ्यास कोप साउथ 2022 का आयोजन होगा? तो दोस्तों यूएस यानी United States of America USA और बांग्लादेश के बीच में कोप साउथ 2022 का आयोजन शुरू हो चुका है। ये छह दिवसीय सैन्य अभ्यास है, एक प्रकार का ये एयर एक्सरसाइज है, यानी कि वायुसेना का सैन्य अभ्यास है। तो ये आयोजित होगा बांग्लादेश के ढाका और सिलहट में, छह दिनों तक ये अभ्यास चलेगा। प्रशांत वायुसेना के द्वारा ये प्रायोजित किया जा रहा है, ठीक है ना। तो ये सैन्य अभ्यास है बांग्लादेश और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के बीच में। बांग्लादेश आया है, बांग्लादेश के बारे में थोड़ा सा जान लो आप। बांग्लादेश देखोगे भारत का ये है पड़ोसी देश। अब्दुल हमीद यहाँ के प्रेसिडेंट, शेख हसीना यहाँ की प्राइम मिनिस्टर, ढाका राजधानी, बांग्लादेशी टका करेंसी, जातीय जातीय संसद है यहाँ की संसद का नाम, राजभाषा होती है बांग्ला और सबसे बड़ा नगर है ढाका। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, 2022 के लिए business leader of the year award किसने जीता? तो दोस्तों business leader of the year 2022 का अवार्ड जीत लिया है योहन पूनावाला ने। योहन पूनावाला यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, ये पूनावाला ग्रुप ऑफ कंपनीज के मालिक हैं, अध्यक्ष हैं और डायरेक्टर हैं। तो इनको ये अवार्ड मिला है इस बार के लिए business leader of the year 2022। इनको ये अवार्ड ग्रेवेट्स फाउंडेशन ऊर्जा द्वारा दिया गया है। श्रीमती अमृता फडणवीस जी ने यह पुरस्कार इनको दिया है। क्लियर? तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस। I hope आपको वीडियो आई होगी पसंद। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। डेली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आता रहेगा। और डेली नाइट में होता है दोस्तों इवनिंग में Current Affairs का शो, तो डेली शाम को आप लोग नाइन पी एम पर आ जाया करो Current Affairs के शो के लिए। बहुत ही डिटेल वीडियो होती है, एक घंटे तक की वीडियो होती है, एक से सवा एक घंटे में लाइव Current Affairs के माध्यम से सब कुछ हम लोग रिवीजन करते हैं बहुत ही शानदार क्वेश्चंस का। तो Current Affairs शो के साथ जुड़ना ना भूलिए डेली नाइन पी एम पर। Okay, question of the day में बात करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन आपके लिए, 2022 में पेश किया गया बजट निर्मला सीतारमण जी के कार्यकाल का कौन सा बजट है? अगला, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के महानिदेशक कौन है? दोनों क्वेश्चन अच्छे हैं, दोनों के बारे में आपको जो पता होगा डिटेल में आंसर करना। क्विज जाकर के आप एमजेटी ऐप पर सॉल्व कर लेना, यहीं पर कोर्सेज मिलेंगे आपको, वीडियो कोर्स सेक्शन में जाकर के आपको ले लेना है। कोई भी प्रॉब्लम आए, कोई भी डाउट हो तो व्हाट्सएप का नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप संपर्क कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ भी यहीं पर मिलेगी। इसके अलावा आप पीडीएफ वन लाइनर फॉर्मेट में भी प्राप्त कर सकते हो टेलीग्राम ग्रुप से हमारे, तो टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लो। बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए, वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मिलेंगे अगले दिन की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।